तो hi guys, welcome to new channel. तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम जो है बात करने वाले हैं mi 11 lite की। तो अभी के लिए जो है मैं आपको बताना चाहूँगा कि mi 11 lite जो इंडिया में लॉन्च होने वाला है, कि क्या आपको रुकना चाहिए उसके लिए, कि जो अभी Redmi Note 10 Pro Max already मिल रहा है स्टॉक में, आप उसको भी बाय कर सकते हैं। तो आप लोगों को पता होगा कि मैं पर्सनली जो डिवाइस अभी यूज़ कर रहा हूँ वो है Redmi Note 10 Pro Max, और ये जो डिवाइस आता है ये है अंडर 20,000 इंडियन मार्केट में। Six G B one twenty eight G B variant की बात कर रहा हूँ मैं, क्योंकि sixty four G B variant already मिलता नहीं है स्टॉक में और अभी जो है मिलना स्टार्ट हो चुका है। तो, तो देखते हैं, आगे चलते हैं वीडियो में, और मैं जो है कुछ स्पेक्स के बारे में बात करूँगा कि आपको क्या-क्या देखने को मिलेगा mi 11 lite में। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले ना मैं आपको बात बता दूं कि Redmi Note 10 Pro Max से जो है आपको काफ़ी ज़्यादा एक ना मीन्स डिफरेंट फ़ोन लगेगा Mi 11 lite, क्योंकि यहाँ पे जो है आपको थोड़े बहुत ऐसे चेंजेस किए गए हैं जो कि आपको उस फ़ोन को थोड़ा यूनिक बनाता है इससे। तो सबसे पहले बात करते हैं थोड़े बहुत स्पेक्स की। तो Mi 11 lite में ना आपको काफ़ी सारे मल्टीपल कलर्स देखने को मिलेंगे जो कि आपको Redmi Note 10 Pro Max में इतने इंटरेस्टिंग कलर्स नहीं मिलते। जैसे कि आपको जो है एक बबल गम ब्लू कलर मिलता है, पीच पिंक कलर मिलता है और बोवा ब्लैक कलर। तो ये तीन कलर वेरिएंट्स आपको मिलते हैं Mi 11 lite में। हालांकि जो Redmi Note 10 Pro Max है उसमें आपको देखने को मिलता है विंटेज ब्रॉन्ज कलर, एक ब्लैक कलर मिलता है शेडो ब्लैक, और साथ ही साथ एक जो है थर्ड कलर वेरिएंट मिलता है जो कि है फ्रॉस्ट वाइट। तो तीन कलर वेरिएंट्स आपको दोनों में ही मिलते हैं, लेकिन जो Mi 11 lite है उसका जो कलर है और जो डिज़ाइन है वो आपको इसके बड़े भाई मीन्स Mi 11 जैसा देखने को मिलेगा। तो डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगता है Mi 11 lite का। तो अगर आपका डिज़ाइन प्रेफरेंस है और अगर आपको काफ़ी एक मिनिमल टाइप का फ़ोन चाहिए तो आप Mi 11 lite के लिए जा सकते हैं, आप वेट कर सकते हैं उस डिवाइस के लिए। साथ ही साथ मैं एक और बात बता दूं कि Mi 11 lite जो है वो six point eight M M thick thin है, तो आपको काफ़ी ज़्यादा स्लिम फ़ोन लगेगा बजाय के Redmi Note 10 Pro Max के। तो सिक्स पॉइंट एट एम एम जो थिकनेस है तो काफ़ी कम होती है और काफ़ी स्लिम फ़ोन है। तो उसी वजह से जो वो डिवाइस है उसमें बैटरी भी आपको कम मिलेगी बजाय के Redmi Note 10 Pro Max के। तो वहाँ पे जो बैटरी बैकअप आपको मिलेगा तो compare to Redmi Note 10 Pro Max कम मिलेगा। नेक्स्ट चीज़ बात करूँ तो वो है डिस्प्ले की। तो दोनों ही डिवाइसेस में आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलता है, लेकिन जो Redmi Note 10 Pro Max है ये 120 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट के साथ आता है और जो Mi 11 lite है वो नॉर्मल 90 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट के साथ आता है। तो रिफ्रेश रेट से आपको इतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं मिलेगा, डिफरेंस मिलेगा आपको पीक ब्राइटनेस से। आपको जो है 1300 निट्स के आसपास की ब्राइटनेस देखने को मिलती है Redmi Note 10 Pro Max में। वहीं Mi 11 lite में आपको नॉर्मल 500 निट्स तक की ब्राइटनेस देखने को मिलती है। मीन्स कि जब आप सनलाइट में जाएंगे तो आपको Redmi Note 10 Pro Max का जो डिस्प्ले है वो काफ़ी ज़्यादा ब्राइट लगेगा as compare to Mi 11 Lite।
दोनों डिवाइसेस जो है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 के साथ आते हैं, तो वहाँ पे आपको कोई भी डिफरेंस नहीं मिलेगा। जो प्रोटेक्शन होगी दोनों ही डिस्प्लेस की वो एकमात्र जो है सेम ही है, तो आपको वहाँ पे कोई भी डिफरेंस नहीं है। बात करते हैं प्रोसेसर की, तो दोनों ही डिवाइसेस जो है ना क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 732G के साथ आते हैं। तो यही चीज़ जो है मैं कंपेयर करना चाहता था कि दोनों डिवाइसेस क्या आपको सेम ही मिलते हैं, मीन्स जो प्रोसेसिंग पावर है, जीपीयू है, वो एग्जैक्ट सेम मिलती है दोनों डिवाइसेस में, मीन्स कि प्रोसेसिंग पावर में आपको कोई भी डिफरेंस नहीं मिलेगा। हालांकि यहाँ पे जो miui है वो भी आपको सेम ही मिलता है 12.5 और Android 11 out of the box, तो वहाँ पे भी आपको जो है जो एक्सपीरियंस होगा वो एग्जैक्टली सेम होगा Redmi Note 10 Pro Max में भी और Mi 11 Lite में भी। तो प्रोसेसिंग के लिए आप जो है इन दोनों डिवाइसेस में से कोई सा भी कंसिडर कर सकते हैं, वहाँ पे आपको कोई भी डिफरेंस नहीं मिलेगा। साथ ही साथ बैटरी और पावर की बात तो मैंने कर ही ली है। 33 वॉट आपको इनबॉक्स चार्जर दोनों में ही मिलते हैं, 4250 mAh बैटरी मिलती है आपको Mi 11 lite में और 5020 mAh बैटरी मिलती है आपको Redmi Note 10 Pro Max में। बात करते हैं मेन चीज़ की, ये है कैमरा। यहाँ पे Redmi Note 10 Pro Max की पहले बात कर लेते हैं। यहाँ पे आपको मिलता है 108 MP का प्राइमरी सेंसर, साथ साथ सेकेंडरी 8 MP का है, फिर 5 MP का सेंसर है, फिर 2 MP का है। तो क्वाड कैमरा आपको मिलता है Redmi Note 10 Pro Max में। साथ ही साथ आप 1080p 60 FPS तक के वीडियोस रिकॉर्ड कर सकते हो Redmi Note 10 Pro Max में, और फ्रंट कैमरा आपको 16 MP का मिलता है Redmi Note 10 Pro Max में, और वहाँ पे आप जो है 1080p 30 FPS तक के वीडियोस रिकॉर्ड कर सकते हो। बात करते हैं Mi 11 lite की, तो यहाँ पे आपको ट्रिपल रियर कैमरा मिलता है, 64 MP का प्राइमरी सेंसर है, 8 MP का अल्ट्रा वाइड सेंसर है और 5 MP का टेली मैक्रो सेंसर है। तो आपको ट्रिपल रियर कैमरा मिलता है यहाँ पे Mi 11 lite में, और साथ ही साथ यहाँ पे जो है कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स ऐड किए गए हैं जो कि आपको Redmi Note 10 Pro Max में नहीं मिलते। तो कैमरा में थोड़े बहुत आपको एक्स्ट्रा फीचर्स मिल जाते हैं। साथ ही साथ जो फ्रंट कैमरा है Mi 11 lite का वो आपको एग्जैक्टली सेम मिलता है 16 MP का, जो कि Redmi Note 10 Pro Max में भी है। तो फ्रंट कैमरा में आपको एज सच कोई डिफरेंस नहीं मिलता। तो एक्सपेक्टेड प्राइस की बात करें तो Mi 11 lite जो प्राइसिंग आ सकती है इंडिया में वो 22,000 से जो नीचे ही होगी, और जो Redmi Note 10 Pro Max है उसका जो हायर वेरिएंट है वो उसी रेंज में ही जाता है। तो आपको जो वहाँ पे कंफ्यूजन क्रिएट होगी वो क्रिएट होगी दोनों के डिस्प्लेस में या डिज़ाइन में। तो अगर आपको एक हल्का फ़ोन चाहिए, लाइट फ़ोन चाहिए, बैटरी से आपको इतना ज़्यादा मतलब नहीं है, तो आप जो है Mi 11 lite के लिए जा सकते हैं। लेकिन अगर आपको एक जो है बढ़िया कैमरा चाहिए, सैमसंग का सेंसर वाला, तो आप जो है Redmi Note 10 Pro Max choose कर सकते हैं। वहाँ पे आपको काफ़ी बढ़िया जो है प्रोसेसर मिल जाता है। मीन्स जो प्रोसेसिंग पावर है वो दोनों में ही सेम है, वो तो कोई इशू नहीं है। लेकिन जो कैमराज है वो आपको Redmi Note 10 Pro Max में ज़्यादा मिलती है। और अगर आपको एक स्लिम फ़ोन चाहिए तो आप Mi 11 lite के लिए जा सकते हैं। तो बस यही था वीडियो, इसमें आपको मैंने बता दिया कि दोनों डिवाइसेस में से क्या आपको कंसिडर करना चाहिए। कैसा लगा आपको वीडियो आप कमेंट्स में ज़रूर बताना। ऐसे वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लेना, जिससे कि आगे आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहेगी। इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।